जब मैं 19 साल का था तब मुझे एक बार पिताजी ने उनके बड़े बाई ब्रिजमोहन काका के यहां रहने के लिए बेजा था काकी की दो महीने पहले ही टीवी से मुर्थी हुई थी और काका बहुत अकेले थे मेरी एक्जाम खत्म होते ही पापान मुझे देहरा धून में काका के घर रवानक कर दिया अच्छा हुआ तुम आए पुरीद बेटा बहुत सालो बाद आए और वो भी अकेले सफर तो ठीक ता है हाँ काका कैब ने कुछ दूर मुझे उतार दिया फिर मैं चल कर आया जिक कैब वाले सब अजीव हैं दुनिया भर घुमाएंगे पर यहां तक नहीं आएंगे ऐसा क्यों काका फिर वो सब छोड़ो तुम हाथ मुझे धोलो हरी राम मेरा नोकर खाना लगाता ही होगा कमरा तो अच्छा है काका का तुम? तुम कौन हो? हरी राम नोकर खाना लगा लूँ? हाँ हाँ जरूर नीचे हॉल में आजएए आता हूँ काका का नोकर सो साल का लगता है खाना अच्छा है? बहुत अच्छा है काका बहुत दिनों बात किसी के साथ बैठ कर खा रहा हूँ काकी की याद अभी भी आती है? तो वो तो बस याद ही है और क्या? एक एक करके सब छोड़ गए और कौन? तुम्हारी काकी की बहन भी यहां रहती थी और उनका पती और लड़का पूरा का पूरा परिवार एक एक करके पिछले साथ सालों में गुजर गया इसी घर में सब की सब? पर कैसे? सब बिमारी के वज़े से कोई टीवी, कोई कैंसर, कोई है जा अब तो बस मेरी बारी है तूँ ऐसा मत बोलो काका कैर अच्छा हो तुम आए कुछ दिन के लिए तो मन बहल जाएगा आराम से रहो बेटा कैसा नसीब है काका का, बिचारे, सब के सब चले गए चले की जाएगी यह सुगैसे, मन्हूस है यह, मन्हूस भाई, आप इतने चोरी चिपे कैसे आ जाते हो? मेरा कहा किसी ने नहीं माना, इसी कमरे में मरे हैं सब, इसी खाट पर मैं भी इसी पर सोऊँगा, आज राद फाल्तु की बाते करता है यह बुड़ाओ, मौत की खाट? हाँ, ऐसा कुछ नहीं होता चलो सोचाता हूँ, ठका हुआ आदमी यह नहीं सोचता, खाट कैसी है? ओ, इतना अंधेरा क्यों है? यहाँ तो गुटन सी महसूस हो रही है इसी कमरे में मरे हैं सब, इसी खाट पर, मनहूस है यह, मनहूस यह वाकई में मनहूस लग रहा है, मैं इस खाट पर नहीं सो सकता नहीं नहीं यह मैं, यह कैसे? यह नहीं हो सकता क्या हुआ? यह खाट यहाँ कैसे? वो, मैं मेरी अर्थी, जो भी बुरी ताकत है यहाँ, मैं तुम्हें आदेश देता हूँ, कि इस बच्चे को छोड़ दो यह क्या हो रहा है? छोड़ दो, छोड़ दो इसे, यह मेरा आदेश है मैं एक मिनट भी यहाँ नहीं रह सकता फिक्र मत करो बेटा, सुबह होने ही वाली है बाहर हॉल में थोड़ा आराम कर लो और फिर चले जाना पर जाने से पहले तुम्हारे काका को यह बात जुरूर बता देना बहुत दुख हो रहा है कि तुम ऐसे अचानक जा रहे हो सोरी काका, पर जाना पड़ेगा लेकिन आप यह बात याद रखना उस खाट में कुछ है सब ने मुझे कहा, तुम में कुछ है अगर है, तो उससे कहूं मेरे साथ भी वही करे जो सब के साथ किया और रखा ही क्या है वो वक्ते के बाद ये भायानक समाचार आया कि प्रजमोहन काका का अचानक दिल के दोरे से देहांत हो गया नौकर हरी राम से पूछने पर यह पता चला कि वहे उसी खाट पर मरे हुए मिले